StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों अभी जो morbi गुजरात के अंदर हादसा हुआ है बहुत ही दिल दहलाने वाला है, लेकिन ये जो हादसा है दोस्तों इससे बहुत सारी सबक मिलती है। एक तो यह है कि साफ-साफ दिखता है कि देश के अंदर, भारत के अंदर जो जान की कीमत है वो कितनी ज़्यादा छोटी होती है। आप इस पर्टिकुलर हेडलाइन से देख पाओगे, renovation firm only painted Morbi footbridge polished cable says cop. तो यहाँ पर जो पुलिस जांच कर रही है तो अभी-अभी जो चीजें सामने आई हैं ऊपरी तौर पर, उसमें यह देखने को मिल रहा है कि जिस कंपनी को पिछले 7 महीने से काम दिया हुआ था इसको रिनोवेट करने का, इस ब्रिज को वापस से बनाने का, उसने यहां पर जस्ट ब्रिज को ऊपरी तौर पर पॉलिश कर दिया, पेंट कर दिया और एक प्रकार से दिखाने की कोशिश की कि हमने यहां पर इस ब्रिज को बनाया है, लेकिन एक्चुअल में ऐसा नहीं हुआ था। तो आप सोच के देखिए इतनी बड़ी लापरवाही, और आज की डेट में लगभग 135 लोगों की इसमें जानें जा चुकी हैं। तो इसको डिटेल से मैं आपको बताऊंगा कि एग्जैक्टली अभी हुआ क्या है। यहां पर आज सुबह-सुबह खबरें आई हैं, यहां पर जो कोर्ट के अंदर जो पुलिस है उन्होंने क्या कहा है वो सारी कुछ हम चीजें देखेंगे, काफी कुछ जानने को है। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उसके पहले ध्यान रखिएगा दोस्तों, अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं 2024 के लिए तो आपके पास अच्छा मौका है, क्योंकि StudyIQ ने ये Batch लॉन्च किया है जिसके माध्यम से जो आप अपनी तैयारी है उसको पुख्ता कर सकते हैं। हमारे वेबसाइट और ऐप पर जाइए और वहां पर कोड इस्तेमाल करिए अंकित लाइव, ताकि कम से कम दाम पर आप इस कोर्स को ले पाएंगे। इसके अंदर आपको Live Classes मिलता है, नोट्स मिलता है, आंसर राइटिंग प्रैक्टिस मिलती है और साथ ही साथ मेंटरशिप मिलता है। कोई दिक्कत है, प्रॉब्लम है, कभी भी आप अपने मेंटर से पूछ सकते हैं। इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जाइए, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले देखते हैं एग्जैक्टली अभी हो क्या रहा है। देखिए यहां पर बताया यह जा रहा है कि जिस कंपनी को यह काम दिया गया था रिनोवेट करने का, आप देख सकते हो कई बार काफी ज्यादा न्यूज में चल रहा है यहां पर ओरेवा। अब ओरेवा अगर आपको पता हो तो यहां पर एक बड़ी कंपनी है अजंता, जो कि वॉच वगैरह बनाती है, आपको पता होगा काफी लंबे समय से उनकी एक प्रकार से यहां पर ग्रुप बताया जा रहा है ओरेवा, उनको यह पूरा काम दिया गया था। और ओरे, ओरेवा ने यहां पर क्या किया, फर्दर इसको किसी को काम दे दिया, तो यह पूरा मामला था। लेकिन यहां पर अल्टीमेट जिम्मेदारी किसकी बनती है, ओरेवा ग्रुप की बनती है। तो आप देख सकते हैं कि जब इस ब्रिज को वापस से अभी रिसेंटली ओपन किया गया था ट्वेंटी सिक्स ऑफ अक्टूबर को, तो यहां पर जो उनके मैनेजिंग डायरेक्टर हैं ओरेवा ग्रुप के, उनके द्वारा पब्लिक में बयान दिया गया, प्रेस में कॉन्फ्रेंस किया गया और यहां पर आप देख सकते हो उनके द्वारा बोला गया है कि raw material used for repairing the bridge, इस ब्रिज को बनाने में जो हमने रॉ मटेरियल का इस्तेमाल किया गया है वो कुछ ही स्पेशलाइज्ड कंपनी ही प्रोड्यूस कर सकती हैं। Nothing is happening to this bridge for at least eight to ten years. तो उनका यह बयान है कि अगले 8 से 10 साल में इस ब्रिज को कुछ भी नहीं हो सकता। लेकिन सिर्फ 4 दिन के बाद, सोच के देखिए दोस्तों, मैं 4 साल भी नहीं कह रहा हूं, सिर्फ 4 दिन के बाद ही ये जो ब्रिज है वो आपका कोलैप्स कर जाता है ऑन थर्टीएथ ऑफ अक्टूबर। और इसमें जैसा कि आप देख सकते हैं 135 लोगों की जानें चली गई, पर छप्पन बच्चे थे उसमें, 93 लोग काफ़ी सीरियसली इंजर्ड हुए हैं जिनकी यहाँ पर ट्रीटमेंट चल रही है। तो इसको लेकर आपने देखा ही होगा कि पूरे देश भर में ही नहीं, इनफैक्ट इंटरनेशनली भी यहाँ पर बहुत सारे जो लीडर्स हैं उन्होंने अपनी संवेदना जताई। चाइना से लेकर फ्रांस से लेकर अमेरिका तक हर जगह आपको इस ब्रिज के बारे में चर्चा हो रही थी। तो यहाँ पर जाहिर सी बात है कि जब भी इस तरह का मामला होता है तो पुलिस जो है उनको हरकत में आना होता है। तो यहाँ पर पुलिस के द्वारा जो फाइंडिंग्स आया है वो बहुत ज़्यादा चौंकाने वाला है। पुलिस ने ऑफिशियल्स जो इसको प्रोब कर रहे थे उनके द्वारा अभी के लिए बताया गया है कि बहुत सारे लैप्सेस पाए गए हैं। मतलब कि यहां पर जो रिनोवेशन का वर्क दिया हुआ था इस ग्रुप को, ओरेवा ग्रुप को, उनके ऊपर बहुत सारे लैप्सेस का आरोप लगाया जा रहा है। जैसे कि फॉर एग्जांपल, एक तो क्या होता है कि क्योंकि ये 143 ईयर ओल्ड ब्रिज था, सस्पेंशन ब्रिज था। अब सस्पेंशन ब्रिज में अगर आप देखोगे जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज होता है वो होता है आपका वायर, जिससे ये कनेक्टेड रहता है, तो उसकी मरम्मत होना बहुत ज्यादा जरूरी होती है। लेकिन यहां पर सबसे पहले तो रिनोवेशन के पहले और बाद में, मतलब कि रिनोवेशन के पहले यहां पर जो स्ट्रक्चरल ऑडिट होना था और जो रिनोवेशन के बाद में यहां पर स्ट्रक्चरल ऑडिट होना था, उनमें से कुछ भी नहीं कराया गया। इसके अलावा बताया जा रहा है कि अगर कोई मटेरियल इस्तेमाल किया गया है ब्रिज के अंदर तो उसमें ऐसे मटेरियल का इस्तेमाल किया गया जिसका वेट ज्यादा था। मैं इसके ऊपर भी वापस से आऊंगा, लेकिन इसके साथ साथ यहां पर आरोप यह भी लगाया गया कि किसी प्रकार का इमरजेंसी रेस्क्यू इवैक्यूएशन प्लान नहीं था। आज के डेट में तो आपने देखा होगा सिनेमा हॉल से लेकर हर जगह आपको इमरजेंसी प्लान रखना होता है अगर कोई मामला हो जाता है, लेकिन यहां पर कंपनी ने किसी प्रकार का कोई प्लान नहीं रखा था, क्योंकि कंपनी को बोला गया था कि 15 साल तक आपको इसका देखभाल करना है इस, इस पूरे ब्रिज का, और ये पूरा कॉन्ट्रैक्ट जो है वो वहां की जो लोकल गवर्नमेंट है उन्होंने ओरेवा ग्रुप को दिया हुआ था। इसके अलावा यहां पर जो प्रिलिमिनरी टेक्निकल ऑब्जर्वेशंस किया गया है टीम के द्वारा, उन्होंने ये बताया कि जिस प्रकार से यहां पर कॉन्ट्रैक्ट दिया गया था ओरेवा ग्रुप को, वो सबसे बड़ा क्वेश्चन यहां पर आता है। इसके साथ साथ यहां पर जो क्वालिटी ऑफ वर्क किया है ओरेवा ग्रुप ने, वो क्वेश्चन में लाया जा रहा है कि आखिरकार किस तरीके से ये जो कंपनी है उन्होंने इस ब्रिज को वापस से रिनोवेट करने की कोशिश की। जैसे कि अगर आप यहां पर प्रिलिमिनरी इंक्वायरी जो की गई है उसमें जो आप देख सकते हो पुलिस के द्वारा बोला जा रहा है the contractor seems to have just painted. मतलब कितनी बड़े सोचने वाली बात है कि यहां पर ब्रिज को ऊपरी तौर पर दिखाने के लिए कि हमने इसको रिनोवेट किया है, बेहतर बनाया है पिछले सात महीने में, लेकिन यहां पर कहीं ना कहीं पुलिस ये कह रही है कि जस्ट ब्रिज को पेंट करके, इसके अलावा जो केबल्स होते हैं, जो वायर मैंने आपको बताया बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं सस्पेंशन ब्रिज में, उसमें को पॉलिश कर दिया गया ऊपरी तौर पर, लेकिन अंदर से मजबूती थोड़ी आएगी जब आप ऊपर से ही सिर्फ पॉलिश करोगे। और इसको ट्वेंटी सिक्स ऑफ अक्टूबर को पब्लिक के लिए ओपन कर दिया गया। वैसे मैं आपको बता दूं कि इस ब्रिज को ओपन करने का जो समय दिया गया था कॉन्ट्रैक्टर को वो था कि आप दिसंबर तक ओपन करेंगे, नौ महीने तक इसमें काम चलेगा। लेकिन प्रॉब्लम क्या हुआ, यहां पर जो कॉन्ट्रैक्टर है ओरेवा ग्रुप है, उन्होंने दिवाली को देखते हुए कि वहां पर पब्लिक आएगी, गुजरात के अंदर न्यू ईयर होता है, 26 अक्टूबर को हुआ था, इन सारे फेस्टिवल्स को देखते हुए उन्होंने पहले ही इसको ओपन कर दिया। सोच के देखिए, और ये आप देख सकते हो ये डायरेक्टली उसी केबल का तस्वीर है। तो बताया ये जा रहा है कि ये जो केबल्स लगे थे, जो सस्पेंशन ब्रिज था, उसको यहां पर रिनोवेट नहीं किया गया। इसके ऊपर जस्ट पॉलिश मारकर बता दिया गया था, दिखाने की कोशिश की गई थी कि हमने यहां पर रिनोवेशन किया है। ओवरऑल पुलिस का यही कहना है कि अभी तक जो भी हमारी फाइंडिंग सामने आई हैं उसमें साफ-साफ हमें ये दिख रहा है कि यहाँ पर जो भी केबल्स वगैरह थे उसको बदला नहीं गया है। जिस प्रकार का केबल पहले लगा हुआ था वही केबल अभी भी लगा हुआ है। And we are now looking into this aspect in detail. अब इसको डिटेल से जांच करेगी जो पुलिस है। इसके अलावा एक और मैं आपको चीज ये भी बता दूं कि एक्चुअली क्या है ना, ये जो ब्रिज आप देख रहे हो इसके नीचे जो रिवर है, मच्छू रिवर इसको कहते हैं, यहाँ पर कई सारे एल्गीज वगैरह देखने को मिल रहे होंगे। अब प्रॉब्लम यहाँ पर क्या था कि इसका जो डेप्थ है वो बहुत ये ज्यादा नहीं था और जिसकी वजह से यहाँ पर बहुत सारे काले पत्थर वगैरह थे। तो जब इतने हाइट से कोई गिरेगा और पत्थर पर गिरेगा डायरेक्टली तो उसकी यहाँ पर मृत्यु भी बहुत ज्यादा इंजर्ड हो जाएगा। तो ये भी एक बड़ा कारण बताया जा रहा है कि जिसकी वजह से बहुत से लोगों की यहाँ पर मृत्यु हुई है। लेकिन यहाँ पर फर्दर मैं जांच के बारे में कुछ बताना चाहता हूं, जैसे कि सबसे पहले एक जो इंपॉर्टेंट चीज इसके अंदर ये बोला गया टेक्निकल टीम के द्वारा कि यहां पर एक तो रिनोवेशन को, को, कोई काम हुआ नहीं है, अगर थोड़ी बहुत जो चीजें की भी गई हैं वो एक्सपर्टाइज के द्वारा नहीं की गई हैं। अब ब्रिज जैसा मामला जिसमें बड़े-बड़े एक्सपर्ट्स की आवश्यकता होती है, स्पेशलाइज्ड पर्सन की आवश्यकता होती है, उन सब का इस्तेमाल ना करके जो कंपनी है उन्होंने लोकल ही जो वेंडर्स हैं, लोकल में जो वेंडर्स हैं, morbi आप समझिए, morbi जो जगह है ना वो, वो टाइल्स का हब है, जो आपके घरों तक टाइल्स पहुंचती है। लगभग देश की 70% जो टाइल्स बनती है वो उसी जगह पर बनती है morbi के अंदर। बहुत सारे फैक्ट्रीज आपको देखने को मिलेंगे। तो एक प्रकार से इस कंपनी ने क्या किया, जो लोकल वेंडर्स होते हैं, सब कॉन्ट्रैक्टर्स होते हैं, जिनके पास एक्सपर्टाइज नहीं है इसको बनाने का, उनको यहां पर यह दे दिया गया था। और फर्दर इसको लेकर जो पुलिस है वो यहां पर जांच करेगी। इनिशियल रिस्पॉन्स में यही देखने को मिला है कि कॉन्ट्रैक्टर के द्वारा किसी प्रकार का इमरजेंसी प्लान भी नहीं लाया गया था। इसके अलावा जो मैं आपको मटेरियल की बात कर रहा था ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। क्यों? देखो क्या है कि एक तो ब्रिज जो है वो इतने साल पुराना है, तो यहां पर अगर थोड़ा बहुत मटेरियल जो इस्तेमाल किया कॉन्ट्रैक्टर ने, उसने उस मटेरियल का जो इस्तेमाल किया वो हैवी मटेरियल था। तो जब आप किसी हैवी मटेरियल का इस्तेमाल करोगे तो ऑटोमेटिकली क्या होगा, ब्रिज जो है वो और ज्यादा टेंशन में आ जाएगा, उसमें और ज्यादा यहां पर प्रेशर पड़ेगा। और उस दिन तो क्या हुआ, आपने देखा होगा बहुत सारे लोग इस ब्रिज पर आ गए थे। अब जब इतने सारे लोग आ गए, ऑलरेडी हैवी मटेरियल लगा हुआ है, इसी की वजह से देखते हुए यहां पर बताया जा रहा है कि जो ब्रिज है वो आपका टूट गया। अब क्या हुआ है कि जो मामला है वो एक वहां की लोकल कोर्ट में चला गया है। अभी तक बताया जा रहा है कि जो सरकार है, पुलिस है, उन्होंने 9 लोगों को यहां पर अरेस्ट कर लिया है। एक रज-, एक फाइल, एक जो, जो केस है उसको भी रजिस्टर किया गया है ताकि यहां पर बताया जा सके कि किस तरीके से ये जो पूरा मामला है वो हुआ था। और जो ओरेवा ग्रुप है इसी फॉर्म के ऊपर पूरी जो कार्रवाई है वो यहां पर की जाएगी। जो morbi के डेप्यूटी सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस हैं डीएसपी, उन्होंने लोकल कोर्ट में गए और लोकल कोर्ट में ये उन्होंने साफ-साफ बयान दिया। देखिएगा, पुलिस ने साफ-साफ बयान दिया है कि ये जो कॉलोनियल एरा का इतना साल पुराना जो ब्रिज है, अगर उसका केबल बदल दिया जाता, उसको रिपेयर कर दिया जाता तो शायद ये हादसा नहीं होता, क्योंकि जो केबल मैंने अभी आपको पिक्चर में दिखाया वो रस्टेड हो चुका था, अंदर से जो है काफी खराब हो चुका था, लेकिन उसको बदला नहीं गया, उसको ठीक नहीं किया गया। और इसके अलावा पुलिस ने एक और चीज ये कही कोर्ट के अंदर कि बिना गवर्नमेंट के परमिशन के जो ब्रिज है उसको 26 अक्टूबर को खोल दिया गया था। बात यहां पर यह भी सामने आई थी कि जो फिटनेस सर्टिफिकेट लेना चाहिए था वो कंपनी ने नहीं लिया था। तो ये सारी चीजें दोस्तों आपको मिलेगी एंड आई होप कि इस वीडियो से आप समझे होंगे कि कितनी ज्यादा लापरवाही की गई है। और कहीं ना कहीं इसमें सिर्फ कंपनी नहीं, कंपनी तो दोषी है ही है, मैं कहता हूं कि जो ऑफिशियल्स हैं, जो लोकल गवर्नमेंट है, जो म्युनिसिपैलिटी है, क्या उनको इसके बारे में नहीं पता था? जो ऑफिशियल्स हैं उनके ऊपर ये बड़ी कार्रवाई होनी चाहिए कि किस तरह से मिली भगत मिलके यहां पर चीजों को जो किया गया और जिसकी वजह से आज 135 लोगों और उसमें कई सारे परिवार जो हैं, आप सोच के देखिए कितना ज्यादा दुखी होंगे इस समय इन सारे मामले को लेकर। खैर जो भी, आई होप कि ये सारी चीजें आपको समझ में आई होंगी। और जाने से पहले एक क्वेश्चन है आपके लिए, क्या बता सकते हो ये जो चार बॉडीज आप देख रहे हो इसमें से कौन सी बॉडीज स्टैट्यूटरी बॉडीज हैं, ये आपको बताना है। इसका राइट आंसर आपको पता है मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग-अलग सोशल मीडिया पर आप पहुंच जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया यूपीएससी 2024 की तैयारी अब आप कर सकते हैं दोस्तों by joining our this batch, जो कि फोर्टीन नवंबर से स्टार्ट हो रहा है। यूज द कोड अंकित लाइव, ताकि सिर्फ 19,000 में ये आप पूरा कोर्स ले पाएंगे। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
Anmol this side. I have purchased StudyIQ course and I'm really enjoying it because the features of that course include the live interactive sessions, the doubt clearing sessions, the mains answer writing sessions which are held regularly, and moreover the current affairs programs and the Gyanvani sessions which are held regularly, which are of immense knowledge and which gives us a great platform to open up ourselves. And the most prolific fe- feature is the mentorship program, the mentors that help us pro- solve our problems in an effective and efficient manner. I am preparing for 2023 attempt, and StudyIQ has proven its tagline, Ab Taiyar Hai Affordable.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।